हे दोस्तों, स्वागत है आपका matchless Tech चैनल में। इस वीडियो में हम देखेंगे अपने mpay delight एप्लीकेशन का Mpin हम कैसे चेंज कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आपका Mpin एक्सपायर हो चुका है, उसे अब चेंज करने की जरूरत है तो उसे आप कैसे कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं।
तो यहाँ से दोस्तों हम सबसे पहले mpay delight ऐप ओपन करेंगे एंड लॉग इन करेंगे। तो लॉग इन करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर थ्री लाइंस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर दोस्तों आपको change MPIN and reset MPIN. Reset MPIN में दोस्तों अगर आप Mpin भूल चुके हैं तो इस ऑप्शन की मदद से आप Mpin को रिसेट कर सकते हैं। उसमें आपको एटीएम कार्ड की डिटेल्स देनी है, उसके बाद आप Mpin को रिसेट कर सकते हैं। अगर आपका Mpin, उसके लिए हमने ऑलरेडी वीडियो बनाई है, आप जाके वो वीडियो देख सकते हैं और कंप्लीटली रिसेट Mpin कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों अगर आपका एक्सपायर हो चुका है तो आप Change Mpin पे क्लिक करके अपना यहाँ पर ओल्ड Mpin देंगे। यहाँ पर आप वही Mpin देंगे जो आप इस्तेमाल कर रहे थे। तो जैसे मैं यहाँ पर दे रहा हूँ, तो जैसे मैंने यहाँ पर ओल्ड Mpin दे दिया, तो अब हमें नया रखना है क्योंकि हमारा जो ये ओल्ड Mpin है वो एक्सपायर हो चुका है। तो अब हम यहाँ पर नया रखते हैं। दोनों जगह न्यू Mpin में भी आपने वही रखना है और कंफर्म न्यू Mpin में भी वही रखना है। और ऊपर वाले में ओल्ड Mpin में आपने ओल्ड वाला देना था जो एक्सपायर हो चुका है अब। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपने सबमिट पे क्लिक करना है। यहाँ पर फिर से आप सबमिट पे क्लिक करेंगे और Mpin चेंज सक्सेसफुली। तो इस तरह से दोस्तों आप अपना Mpin चेंज कर सकते हैं। अगर आपका एक्सपायर हुआ है तो आप ये वीडियो देख के चेंज कर सकते हैं। अगर आपका टोटली आप भूल चुके हैं Mpin तो आप ऊपर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन में रिसेट Mpin की वीडियो मिल जाएगी, वहां से आप उसे रिसेट कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए keep watching matchless tech channel.